हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है Rajasthan Academy पे। जैसे आपको पता है, हम लोग रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं। जैसे आपको पता ही है, एलएलबी बनने के बाद सबसे पहला काम होता है रजिस्ट्रेशन करवाना। अपनी स्टेट बार में रजिस्ट्रेशन कैसे कराएं, क्या प्रोसेस होती है और क्या रजिस्ट्रेशन करवाना ज़रूरी है, तो रजिस्ट्रेशन के क्या-क्या फ़ायदे हैं, उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि रजिस्ट्रेशन कैसे कराया जाता है। तो सभी के यहाँ bar council बनी हुई है, उसका मेंबर बनना ही रजिस्ट्रेशन होता है। तो आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं उस स्टेट की आप bar council में आप रजिस्ट्रेशन करवाएं, अपना गूगल करें और उससे वो जो फॉर्म होता है, जो प्रोसेस होती है, वो डाउनलोड करें। आज इस वीडियो में हम लोग बताएंगे जो Uttar Pradesh के अंदर bar council है उसके अंदर मेंबर कैसे बना जाता है, Uttar Pradesh में एलएलबी कंप्लीट हो जाने के बाद एडवोकेट बनने की क्या प्रोसेस होती है, किस प्रकार एडवोकेट के लिए रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। तो Uttar Pradesh में जो रजिस्ट्रेशन होता है आपका bar council का, तो उसके लिए आपको एक ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म मिलता है जो कि टोटल बारह पेजेस में होता है। ये आप किसी भी कोर्ट से वहाँ से प्रोवाइड कर सकते हैं, वहाँ पे आपको दस या पंद्रह रुपए में ये फॉर्म मिल जाएगा। इसके अलावा मैं इस फॉर्म की आपको लिंक प्रोवाइड कर दूँगी, वहाँ से आप फॉर्म डाउनलोड करके पीडीएफ प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। जैसे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, आपका फर्स्ट पेज इस टाइप का रहेगा जिस पे Allahabad bar council of Uttar Pradesh का जो लोगो है वो बना हुआ रहेगा। फिर उसमें दूसरा आपका लिखा हुआ रहेगा राज्य विधिक परिषद Uttar Pradesh, the bar council of Uttar Pradesh. उसके बाद में आप देखेंगे सबसे पहले इसमें शुल्क विवरण का दिया हुआ है और आपकी फ़ोटो का दिया हुआ है। इसमें आपको अपनी जो एलएलबी की आपने यूनिफॉर्म पहनी है या फिर आप एडवोकेट की जो ड्रेस होती है उसमें आप क्लिक करा के जो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होती है वो यहाँ पे लगानी रहेगी। उसके बाद आपका फॉर्म यहाँ से शुरू होता है। तो इसमें सबसे पहले आपको भरना है आपका नाम, फिर उसके बाद आपको आपकी मदर्स का नाम भरना है, मदर का नाम भरना है और उसके बाद फिर यहाँ पे आप अपने पिता का नाम या फिर आप अपने हस्बैंड का नाम भर सकते हैं। फिर आपके जो जन्म जनपद है उसका आप नंबर डाल दीजिए। फिर इसके बाद आप नेक्स्ट पेज पे आएंगे, उसके अंदर क्या होगा कि दो जो एडवोकेट होते हैं आपके, जिनको दस साल का एक्सपीरियंस होता है, देखो इसमें दिया हुआ है कि जो मतलब मेंबर है बार ऑफ काउंसिल में, मतलब bar council में दस साल से वो है, मतलब कोर्ट के अंदर आपके दस साल से एडवोकेट का काम कर रहे हैं या उससे ज़्यादा ऐसे काम कर रहे हैं, उनसे आपको ये अटेस्टेड करवाना है। तो अटेस्टेड करवाने के पहले उसमें आपका नाम भरा जाएगा, जिस दिन वो अटेस्टेड कर रहे हैं उसकी डेट होगी।
इसके अलावा इसमें उनका जो नाम है, पद है, उनका जो पंजीयन संख्या है, इन्वॉल्वमेंट नंबर जो मिलते हैं वो, और उनका पूरा पता, वो सब आएगा इसके अंदर। इसके बाद जो कार्यकाल प्रतिवेदन है उसके अंदर भी सेम चीज़ आपकी रहेगी। फिर उसके बाद फिर आप देखिए पंजीयन समिति के आदेश के अंदर जहां आवेदक है वहां पे उसका नाम और फिर उसके पिता का नाम आएगा। तो इन सब के अंदर क्या होता है कि ये सब में जहाँ जहाँ पे आपका आवेदक नाम लिखा हुआ है वहाँ पे आपको अपना नाम फिलअप करना है। फिर देखिए आप थर्ड पेज में आएंगे, यहाँ से मेन पेज स्टार्ट हुआ है। यहाँ पे एक और आपकी फ़ोटो लगने वाली है, दोनों फ़ोटो सेम होने चाहिए और दोनों ही आपकी यूनिफॉर्म में फ़ोटो होनी चाहिए। उसके बाद आपका सबसे पहले आपको अपना इंग्लिश में पूरा नाम लिखना है, स्पेलिंग सही रखना, यही स्पेलिंग आपके लाइसेंस पे भी आएगी। फिर इसके बाद आपको अपना फादर्स नेम लिखना है, तो फादर्स नेम में भी ध्यान रखें कि आप किसी प्रकार की मिस्टेक ना करें स्पेलिंग की। और कट होता है तो उसके अंदर आप वाइटनर लगा के फिर दूसरा मतलब उसमें स्पेलिंग सही कर लेना अपनी। फिर उसके बाद में आपको डालना है यहाँ पे डीओबी, तो इसके अंदर आप डीओबी को भी केयरफुली अच्छे से क्लीन भरना कि अच्छे से समझ आए क्या है। फिर उसके बाद आपको आपको भरना है मेल फीमेल, फिर आपका जो स्टेटस है मैरिड अनमेरिड वो आपको चूज़ करना है। फिर आप कौन सी कैटेगरी में आते हैं, जैसे एस एस सी में आते हैं, एस टी में आते हैं, ओ बी सी में आते हैं, जनरल में आते हैं, तो वो कैटेगरी आप डाल लेना। फिर इसके बाद में आप कहाँ के रहने वाले हैं, कहाँ के निवासी हैं वो डालना। आपका पूरा परमानेंट एड्रेस डालना जो आपका है, इसके साथ pin code number, mobile number वो डालना। फिर आपका लोकल एड्रेस तो दोनों सेम है तो सेम डाल देना, अलग है तो अलग डाल देना, और मोबाइल नंबर भी आप सेम डाल देना। इसके बाद में आप कौन से डिस्ट्रिक्ट में आते हैं जहाँ पे आपको कोर्ट में, मतलब पहले तो हाई कोर्ट का आ जाएगा, फिर उसके बाद में आप कौन से कोर्ट में काम करना चाहते हैं तो उस कोर्ट के अंदर उस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का नाम यहाँ पे फिलअप होगा। जैसे आप जिस भी जगह, जिस भी एरिया में नियर बाय हैं वहाँ पे जहाँ की आप मेंबरशिप लेना चाहते हैं वहाँ का इसमें फिलअप होगा। तहसील में आप भर देना जिस भी तहसील से आप बिलोंग करते हैं उस तहसील के बारे में। अब इसके बाद हम आते हैं फोर्थ पेज पे। इसमें आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको भरनी है। सबसे पहले आपको high court, sorry high high school, high school के अंदर आपको सबसे पहले देखो आप किस बोर्ड से आपने की है, उसके बाद में आपके जिस भी आपने स्कूल से किया उसका नाम, फिर उसके बाद में आपने कौन से ईयर में किया है वो ईयर, फिर कितने आप रेगुलर थे प्राइवेट थे वो भरना है, और सेशन वाइज था ईयरली था वो आपको भरना रहेगा। फिर उसके बाद आपने एग्ज़ाम कब कंप्लीट किया, कौन से ईयर में कंप्लीट किया वो हो जाएगा। फिर आपके जो पासिंग मार्क्स बने हैं हाई स्कूल के वो हो जाएगा। इसी प्रकार आप इसमें देंगे अब आपने इंटर कौन से बोर्ड से की है, कौन से स्कूल से की है, वो सब आपको सेम वैसे फिलअप करना है। इसके बाद सी के अंदर है कि आपने जो बैचलर है आपकी कॉलेज है वो कौन से से की है, बीए से की है, बीकॉम से की है, बीएससी से की है, तो वो इसमें आपको फिलअप करना पड़ेगा। आपने कौन सी यूनिवर्सिटी से किया है, आपका कॉलेज का क्या नाम है, आपका सेशन वाइज था, ईयरली वाइज था, या फिर आपने कौन से ईयर में उसको पास किया, आप प्राइवेट थे स्टूडेंट या रेगुलर थे, और आपका एग्ज़ाम मतलब कौन से कितने ईयर में हुआ और उसमें कितने परसेंटेज बने, वो चीज़ आएगी। फिर इसके बाद आपका आएगा एलएलबी कि आपने एलएलबी कौन से बोर्ड से, कौन सी यूनिवर्सिटी से की है और कौन से कॉलेज से की है, कौन से मतलब आपने मतलब रेगुलर थे, प्राइवेट थे। वैसे एलएलबी रेगुलर ही होती है, प्राइवेट नहीं होती है। और पासिंग ईयर क्या है आपका एलएलबी का और कितने परसेंटेज बने हैं उसमें। अदर क्वालिफिकेशन में यदि आपने मतलब एलएलबी करने से पहले मास्टर डिग्री कर रखी है, एमए कर रखा है, एमकॉम रख रखा है, एमएससी कर रखा है वो, या उसके अलावा कुछ और कर रखा है तो वो फिर उसके बाद में आपके यहाँ पे सिग्नेचर होंगे। फिर उसके बाद में आपको भरना रहेगा। इसके बाद तेरह नंबर के अंदर आपको पूछा जाएगा कि आप मतलब कौन से ऑक्यूपेशन में, मतलब आप कोई सर्विस कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, कुछ ट्रेडिंग में हैं, तो जो भी आपकी रियल जानकारी है वो आप इसमें फिलअप कर दीजिए। नहीं करने पे आगे जाके आपको इसके लिए इशू हो सकता है, इसलिए सही जानकारी यहाँ पे फिलअप करें, डेट डालें जिस डेट को आप फिलअप कर रहे हैं, उसके बाद अपना फुल नाम लिखें और सिग्नेचर करें। फिर उसके बाद में आ, जो भी मतलब है उसके बाद में आपको सिग्नेचर करना है। इसके बाद आप पांचवें पेज में आएंगे। पांचवें पेज में आएंगे तो यहाँ पे आपको घोषणा पत्र मिलेगा जिसमें आप, आप इसको पढ़ लीजिए, इन सबको आप स्वीकार कर रहे हैं। इसमें सबसे पहले अपना नाम, फिर पिता का नाम और यदि हस्बैंड है तो हस्बैंड का नाम, उसके बाद में आप जिस भी स्थान के निवासी है वो स्थान और उस जगह का नाम, उसके बाद आपका दिनांक जिस दिनांक को आप भर रहे हैं, फिर आपका आवेदक का स्पष्ट नाम, फिर उसके बाद में आवेदक के हस्ताक्षर, वो आपको यहाँ पे करने हैं। इस प्रकार ये पांचवा पेज भी आपका कंप्लीट होता है। फिर छठे पेज में हम सेवा में सचिव मतलब सचिव को एक एप्लीकेशन लिख रहे हैं, तो उसमें सबसे पहले आपका यहाँ पे नाम आ जाएगा, फिर इसके बाद में आपके पिता का या पति का नाम आ जाएगा, फिर उसके बाद में आपका क्या बोलते हैं स्थायी निवास आ जाएगा, मोबाइल नंबर आ जाएगा, पोस्टल एड्रेस आ जाएगा, थाना कौन सा लगता है वो आ जाएगा, जिला आ जाएगा और पिन कोड नंबर आ जाएंगे। इस ये फिलअप करने के बाद में आपको यहाँ पे इंग्लिश में आपका नाम सही से भरना है, आपके पिता का नाम भरना है, फिर हिंदी के अंदर आपको नाम भरना है अपना, फिर जो जन्म तिथि है वो लिखनी है, वो फिर शब्दों में लिखनी है, जो भी आपकी हाई स्कूल के प्रमाण पत्र में है वो ही जन्म आपको तिथि लिखनी रहेगी इसके अंदर भी। अब इसके बाद में आपको एक बैंक से ड्राफ्ट बनाना है। किसके नाम पे बनाना है? Bar council of Uttar Pradesh Allahabad के नाम से आपको एक ड्राफ्ट बनाना है, जिसके अंदर और सब लोगों का अलग अलग ड्राफ्ट है कि आप किस एज के अंदर हैं और आप कौन सी कैटेगरी के अंदर है, उसके अकॉर्डिंग आपकी फ़ीस लगने वाली है। जैसे आप जनरल के अंदर है और अड़तीस साल से छोटे हैं तो आपकी फ़ीस लगेगी सोलह हज़ार छः सौ पैंसठ रुपये। और यदि आप जनरल के अंदर है और आप अड़तीस से पैंतालीस साल के हैं तो आपकी फ़ीस लगेगी इक्कीस हज़ार छः सौ पैंसठ रुपये। और यदि आप जो जनरल के अंदर है और पैंतालीस से पचास साल के बीच के अंदर है तो आपकी फ़ीस लगने वाली है अठारह हज़ार छः सौ पैंसठ रुपये। और जनरल के अंदर हैं और पचास से ऊपर के हैं और आप रिटायर्ड है तो आपकी फ़ीस लगेगी अट्ठाईस हज़ार छः सौ पैंसठ रुपये। इसी प्रकार यदि आप एस सी एस टी के अंदर हैं और आपकी एज जो है वो आपकी अड़तीस साल है, अड़तीस साल से कम है तो आपकी लगेगी तेरह हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये। एस सी एस टी के अंदर है और आपकी एज अड़तीस से पैंतालीस साल के बीच में है तो आपके पैसे लगने वाले हैं अट्ठारह हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये। यही चीज़ आप एस टी एस सी के अंदर पैंतालीस से पचास साल के बीच में है तो आपकी लगेगी पंद्रह हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये। और यदि आप पचास साल से ऊपर के हैं, इसी के साथ आप रिटायर्ड हैं तो आपकी फ़ीस लगने वाली है पच्चीस हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये। तो इतने रुपए का आपको किसी भी बैंक में जाके एक ड्राफ्ट बनवाना है, जिसका ड्राफ्ट जिस मतलब आप bar council of Uttar Pradesh के नाम से बनाएंगे, चाहे बैंक किसी से भी बनाएं आप। और जो एस सी एस टी के लोग हैं उन लोगों को एक प्रमाण पत्र भी अपना लगाना पड़ेगा साथ में। और जो ओबीसी है उसका और जनरल का सेम है, इसलिए ओबीसी की अलग से कुछ नहीं दी हुई है फीस, उनकी उतनी ही लगनी है जितनी जनरल वालों की लगनी है। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट पेज हमारा सात नंबर। अब देखिए इसमें bar council of Uttar Pradesh, तो इसमें सबसे पहले आपको फ़ोटो लगानी है, जो आपने पीछे दो फ़ोटो लगाई है वैसी सेम फ़ोटो। फिर उसके बाद में आपको नंबर फर्स्ट में आपका नाम भरना है, जो आपके एलएलबी सर्टिफिकेट में दिया हुआ है वो नाम भरना है आपको। फिर उसके बाद सेकंड में फादर का या हस्बैंड का नाम भरना है। फिर उसके बाद में आप जहाँ के भी रहने वाले हैं, जिस भी स्टेट से हैं, जिस भी जहाँ से भी है, वहाँ का आपको भरना है। फिर उसके बाद में आपका जो परमानेंट एड्रेस है वो भरना है, जहाँ पे आपके डॉक्यूमेंट वापस आएंगे, आपका लाइसेंस आएगा वहाँ पे, ठीक है। फिर उसके बाद में आपको यहाँ पे पिन कोड नंबर आपके डालने हैं। इसके बाद लोकल एड्रेस डालना है और पिन कोड डालने हैं। इसी के बाद में आपको आपका जिस डिस्ट्रिक्ट के अंदर आप हैं और जहाँ पे आपका कोर्ट है वो डालना है। उसके बाद जिस कोर्ट में आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं वो डालना है। फिर तहसील डालनी है, फिर आपकी डीओबी डालनी है, मेल फीमेल क्या है वो डालना है, मैरिड आपका स्टेटस कैसा है, मैरिड अनमैरिड, आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। उसके बाद में आपने जो आप अप्लीकेशन लगा रहे हैं वो किस डेट को लगा रहे हैं वो वहाँ पे फिलअप करनी है। इसके बाद में आपको आठ नंबर पेज में सिर्फ आपका जो पता है वो एकदम क्लियर हिंदी में अच्छे से भरना है। जैसे कि आपका नाम हो गया, पिता का नाम हो गया, पूर्ण पता हो गया, मोबाइल नंबर हो गया, पिन कोड नंबर हो गए। ये अलग से पेज में इसलिए आप उससे वापस भरवा रहे हैं स्पष्ट रूप से कि कहीं आपने कहीं गलत भरा हो या फिर आपका सही क्लियर नहीं हो, वहाँ पे पता उनको नहीं समझ में आए, तो इस पेज पे खाली आपका एड्रेस रहेगा जिससे आपको वो वापस डॉक्यूमेंट्स भेज सके इस एड्रेस पे। अब इसके बाद हम देखते हैं अगला पेज, नौ नंबर पेज हमारा। इसके बाद वापस आपको फॉर्म नंबर मतलब जो फॉर्म वापस आपको अपना स्थायी पता भरना है हिंदी के अंदर, जिसमें इसमें आपको नाम, जन्म तिथि, शब्दों के अंदर जन्म तिथि, फिर पिता का नाम, फिर मकान नंबर, फिर आपका मोबाइल नंबर और जिस भी गांव से है उस गांव का नाम, पोस्टल एड्रेस जहां आपका पोस्ट डाक आती है वो पिन कोड नंबर आपको डालने रहेंगे। पोस्टल एड्रेस क्या है आपका, मतलब गांव का नाम आएगा वापस, थाना कौन सा लगता है आपके वो आएगा, जनपद कहाँ का आप मतलब चाहते हैं, किस कोर्ट में आप प्रैक्टिस करने के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो, फिर उसके बाद में पिन कोड नंबर ये आपको फिलअप करनी है और अपनी फ़ोटो चिपकानी है। फिर उसके बाद में सेम चीज़ आपको इंग्लिश के अंदर करनी है, फ़ोटो चिपकानी है, इंग्लिश में स्पेलिंग का स्पेशली ध्यान रखें। फिर उसके बाद में।